Budget smartphone निर्माता Infinix ने भारत में दो नए smartphone लॉंच किये. Infinix Note 10 और Infinix Note 10 Pro को 7 जून को लॉंच किया गया था. भारत में Infinix 10 की कीमत बेस वेरियंट के लिए 10,999 रुपये निर्धारित की गई है, जबकि Infinix 10 Pro आपको 16,999 रुपये वापस कर देगा, जो की हमारी राय में थोड़ा महेंगा है. Infinix Note 10 Specifications Infinix Note 10 में 6.95 इंच FHD IPS LCD पैनल है जिसमें 180 Hz टच सेंसिटिविटी और 480 Nits brightness है. एक Mediator Helio G85 सोपने स्मार्टफोन को 6 GB RAM और 128 GB Storage के साथ जोड़ा है जिसे MicroSD Card के जरिये 256 GB तक बढ़ाया जा सकता है. फोन में 18 Watt Fast Charging Sport के साथ 5000 MHz की बैटरी है. Optics की बात करें तो Infinix Note 10 में पीछे की तरफ ट्रिपल केमरा सेट अप है, जिसमें 48 MP का प्राइमरी सेंसर, 2 MP का डेप्थ सेंसर और 2 MP का मेक्रो लेंज है. इसमें सोशल मीडिया स्टाफ के लिए एक 6 MP का मॉड्यूल और बायोमेट्रिक आथेंटिकेशन के लिए साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट सेंसर है. Infinix Note 10 Pro स्पेसिफिकेशन Infinix Note 10 Pro में वही 6.95 इंच की FHD डिस्प्ले मिलती है, लेकिन इसका रिफ्रेश रेट 90 हर्ट्स है. फोन मीडियेटर केलियो G95 चिपसेट द्वारा संचालित है जिसे 8 GB RAM और 256 GB इंटर्नल स्टोरेज के साथ चोड़ा गया है. इसके Quad Camera एरे में 6,4 MP का Primary Sensor, 8 MP का Wide Angle Lens और 2 MP का Sensor है. Henceit 18W Fast Charging Sport के साथ 5000 mAh की बैटरी से पावर लेता है.